देखिए फ्रेंच कितना डिलीसियस और तीखा चटपटा बैंगन के भरता तो फ्रेंच आज हम बैंगन के भरता या आप इसको बिहारी चोखा भी कह सकते हैं तो आज इसकी रेसिपी हम आपके साथ सेयर करने वाले हैं तो बढ़ने रहें वीडियो में अंत तक वीडियो किस कि बिलकुल भी न करें अगर हमारा वीडियो पसान्दा है तो प्लीज लाइक सेर सब्सक्राइब करके बिल ऐकन को फ्रेस कर दें तो चलते हैं वीडियो को सुरू करते हैं तो फ्रेंच आईए वीडियो को श्टार्ट करते हैं तो इसी रेसिपी को देखने के लिए हम पू यहां पर यहां इसे करके होल बनाएंगे और पास यां धूर यह आप चिले हुए लेसन की कलियां अंदर करेंगे अगर आंदर करके ऐसे करेंगे और पकने के बाद बैंगया घो सौध करते ढ़िएक के और दाहिए ऑद गया तरह चोफिनगे have तोड़ कर देंगे हम पर में एक मिर्च घरी रिया है तोड़कर भी और इसी तरही अमें सारी लिदी के देना सिझाने और लगाने के बाद अगえー पर aust आकmir डिया है तो यहां पर हमने कलियां लगा करके तैयार कर लिया है लेस्न की कलियां लगाने के बाद यहां पर हम सरसों का तेल लगा देंगे इसके उपर ता कि यह काफी अच्छे से पके तो यह देखिए मैंने सरसों का तेल लगा दिया अब यहां पर हम इसको चूला में पकाएंगे एकदम देहाती इस्टायल बना रहे हैं बरता फ्रेंट्स तो यहां पर रीटे का चूला है जिस पर मैंने पहले पानी वाने गरम किया तब इसी के इंदर पूरा ढग देंगे और ढगने के बाद अगल बगल से हम जो इसमें आल मिर्च निकाल करके बाहर रख लेंगे तो जो जला हुआ है इसको हम नाइफ की साहिता से काटके फेंगे तो अब यहां पर हम सारी चीजों को छीलना है उससे पहले हम चलते हैं आलू की तरफ हमारे आलू पके या नहीं हमारे टमाटर और बैंगन पक चुका है अब हम आपक गए होंगे देखिये आग भी अभी एभी थोड़ा थोड़ा हुआ हो रहा है तो अम इसको चेक करेंगे फैले हमारा आलू पक चुका है अब हम लिए फेवा निकालने और शलक हो चीलर करनेहें बाहर निकाल और इंको सफा कर लिय को चीलएं चील करके एक सफा थाली हरी दो से तीन मिर्च और हरा धनिया काट लिया है यहाँ पर लिया हजीरा भुना हुआ और यहाँ पर लिया है मैंने नमक तो अब यहाँ पर हम आगे चलते हैं तो सारी चीजों को हमने छील करके सफा कर लिया है और अच्छे से ठंडा भी कर लिया है ठंडा करने के बाद यह यहाँ पर हम एक करेंगे सर्सों का तेल एक से दो चमज यहां पर कर देंगे तो यहाँ पर हमारा चोका बनकर के तैयर है आप इसको चोका कहें सकते हैं बहता या कुछ भी है आप है आप निमू का रस भी डियों सब्रेंग चाहना है। और वोबी दीमियाज पर ठंडी भहुत है फ्रेंच ठंडीयों में आप बैंगन लाइए बैंगन को इसी तरह आप जो आप तापते हैं उसी में आलू और बैंगन पका करके बहुत आराम से चोखा या भरता कह सकते हैं जो भी बना सकते हैं और बनाने के बाद आप अवधी आ दिश्ट बनता है तो बने रहें मेरी चैनल में लास्ट तक प्रियानल को सब्सक्राइब करें बाइब